जितने भी फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं भाई, उनके लिए कल बहुत ही इम्पोर्टेंट डे है, क्योंकि जो 31 स्टूडेंट्स ने यूजीसी की गाइडलाइंस के खिलाफ Supreme Court के अंदर याचिका दायर की थी, तो उसकी सुनवाई है भाई कल मंडे को 27 जुलाई को। जनरली ये आलोक श्रीवास्तव जी हैं जिन्होंने अपने ट्विटर अकाउंट पर शेयर किया है कि our petition on behalf of 31 final year students against UGC decision is listed on Monday 27 July in Supreme Court before a three जज bench led by honourable Mister Justice Ashok Bhushan. यानी कि मैं आप लोगों को बता दूं, जितने भी फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं उनको कल पता लग सकता है कि उनके एग्ज़ाम होंगे या नहीं होंगे, तो Supreme Court क्या फैसला सुनाता है वो भी आप लोगों को कल पता लग जाएगा। उसके अलावा मैं आप लोगों को इस सुनवाई का टाइम बता देता हूं। तो जनरली ये कल मंडे को साढ़े दस बजे इसके ऊपर सुनवाई होनी है भाई, जो स्टूडेंट्स ने यूजीसी के खिलाफ याचिका दायर की है Supreme Court के अंदर। उसके अलावा कल आप लोगों को ये भी पता लग सकता है कि जितने भी रीअपियर के स्टूडेंट हैं उनके एग्ज़ाम होंगे या नहीं होंगे। अब तक क्या हुआ है, यूजीसी ने गाइडलाइंस दी थी कि जो रीअपियर है वो कैरी फॉरवर्ड कर दी जाएगी, बट igu university ने जितने भी रीअपियर के स्टूडेंट हैं उनको प्रमोट कर दिया है। अभी तक जो सिचुएशन है वो क्लैरिफाई नहीं हो पाई है कि जो रीअपियर के स्टूडेंट है वो प्रमोट होंगे या नहीं होंगे। तो कल ये भी पता लग सकता है भाई जो रीअपियर के स्टूडेंट है उनका क्या होगा। तो thanks for watching Creative Study AK, और चैनल के ऊपर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन प्रेस कर लेना, ताकि जो भी मैं वीडियो लेके आऊँ उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुँच जाए।